बाईस जनवरी को ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए मंदिर ट्रस्ट ने पचास से ज्यादा देशों को निमंत्रण भेजा है। उनमें से एक दक्षिण कोरिया की किम चिल-सु, वो रानी हू के राजवंश से हैं। रानी हू को सुरीरत्ना के नाम से भी जाना जाता है, जो अयोध्या की राजकुमारी थी। राजकुमारी Heo-Hwang-Ok या क्वीन हू या सुरीरत्ना को लेकर एक दो हज़ार साल पुरानी किंवदंती है कि वो अयोध्या की राजकुमारी थी जो कि कोरिया की बहू बनी। दरअसल दक्षिण कोरिया में और पिछले कुछ दशकों से भारत में भी ये मान्यता है कि अड़तालीस ईस्वी में अयोध्या की राजकुमारी सुरीरत्ना ने राजा सुरो से शादी करने के लिए तीन महीने की यात्रा की थी। उन्होंने बयालीस ईस्वी में कारक वंश की स्थापना की थी। उनके राज्य की राजधानी गिम्हे शहर थी। कहा जाता है कि राजकुमारी सुरीरत्ना के माता-पिता को एक बार सपना आया था जिसमें एक दिव्य आवाज ने उन्हें अपनी बेटी को ग्यूम गवान गया भेजने का आदेश दिया था, क्योंकि वहां के राजा सुरो को अभी तक एक उपयुक्त रानी नहीं मिली थी। इसके बाद शाही जोड़े ने अपनी बेटी को अपने पति से मिलने के लिए कई उपहारों के साथ एक नाव पर बिठाया। आखिरकार राजकुमारी की मुलाकात राजा से हुई और दोनों ने शादी कर ली। अयोध्या के राजवंश के सदस्य विमलेंद्र मोहन प्रताप मिश्रा ने दो हज़ार अठारह में टी ओ आई से इस बात का जिक्र किया कि उन्नीस सौ छियानवे में इंजे विश्वविद्यालय का एक प्रतिनिधि मंडल रानी हू की वंशावली का पता लगाने के लिए अयोध्या पहुंचा और हमारे शाही परिवार से मिलने आया। इसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने हमें दक्षिण कोरिया की राजधानी में आमंत्रित किया और हमें सम्मान दिया। उन्हें भारत और दक्षिण कोरिया को करीब लाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने पर गर्व महसूस हुआ। उन्होंने मुझ पर भरोसा किया और मेरे नाम पर रानी के स्मारक के लिए पट्टिका भेजी। कोरिया टाइम्स के स्तंभकार चो चोंग डे ने इस किंवदंती पर शोध के बारे में लिखा है कि भारत कोरिया मित्रता अड़तालीस ईस्वी में शुरू हुई, जब राजकुमारी सुरीरत्ना राजा किम सो रो से शादी करने के लिए भारत के अयोध्या से कोरिया आई और बयालीस से पाँच सौ बासठ ईस्वी में रानी हू के नाम से जानी गई। रानी के कोरिया जाने को लेकर सैम गुकयूसा एकमात्र स्रोत है। इसके बारे में अभी तक कोई निर्णायक सबूत नहीं है। हालांकि कुछ अनुवंशिक अध्ययनों ने रानी हू के भारत से संभावित संबंध की तरफ इशारा जरूर किया है।
पिछले साल भारत में दक्षिण कोरिया के राजदूत चांग जे बोक ने कहा था कि अयोध्या भारत और दक्षिण कोरिया के लिए महत्वपूर्ण है। दो हज़ार साल पहले एक भारतीय राजकुमारी की कोरियाई राजा से शादी की किंवदंती का अयोध्या से संबंध है, क्योंकि हमारी इतिहास की किताबों में अयुता की एक राजकुमारी का उल्लेख है। मुझे नहीं पता कि अयुता अयोध्या है या नहीं, लेकिन कोरियाई भाषा में ये अयुता है। ये माना जाता है कि अयुता अयोध्या थी या अयोध्या अयुता थी। अयोध्या में रानी हू का स्मारक भी बनाया गया था। nbt ऑनलाइन की रिपोर्ट।